नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर, नाम दो आपने सुना ही होगा, चलिए आज काम की बात करते हैं सिर्फ, ये रही सबसे शांदार और सबसे आसान डोसा की रेसिपी, और ऐसे वैसे डोसा नहीं, ये हैं हाई प्रोटीन डोसा, वन सर्विंग में आपको मिलेगा 24 ग्राम प्रोटीन, और बनाना इतना आसान होगा कि हफते में आर कई बार बनाएंगे, तो कुछ डालों का इस्तमाल करके हम बना सकते हैं, यहाँ पर तीन तरे के डोसा की रेसिपी आप साथ शेयर कर रहा हूँ, एक स्टफिंग वाला, एक इंस्टेंट स्टफिं मौंग डाल, 100 ग्राम उड़त की डाल और 100 ग्राम यहाँ पर यह दुली वाली मौंग डाल, और 200 ग्राम चावल, इतनी सारी चीजों को मिलाकर मिलाएंगे एक दम शानदार प्रोटीन वाला डोसा, तो सारी चीजों को 3-4 वर अच्छे तरीके से पानी से साफ कर लेना है, उ इसे 3-4 पर यहाँ पर दोना बहुत जरूरी है, कोकि अगर गर्मियों का मौसम है या नहीं भी है, तो पानी में इसमें महक स्यान लगती है, तो इसकी महक खतम हो जाए, इसलिए साफ करना है, उसके बाद इससे लेते हैं हम एक मिक्सर जार में, लेकिन पूरा नहीं इसको दो बारें पीसेंगे, देखिए, और पानी कितना मिलाना है, ये चाय वाला कभ है न, इसमें सिर्फ आधा कभ है पानी, पानी बहुत कम से कम मिलाना है, और कुछ इस तरीके का एक पिस्ट तयार करना है बिलकुल, ये, बिलकुल इदम गाढ़ा सा पिस्ट, पतला बि न, तो डोसा फिर अच्छा बनेगा नहीं न, देखिए, कितना गाढ़ा पेस्ट है, जरूरत पड़ेगी तुम बाद में पानी मिला सकते हैं, लेकिन पहले जितने भी कोशिश करें मतलब, तो गाढ़ा ही रखें तो बहतर होगा, ये देखिए, तो अब दोनों बारे में बड़ी है तरीके से इसे पीस लेंगे, और इसे रात भर के लिए, या फिर साथ से आठ घंटे के लिए, खमीर उठने के लिए रख देंगे, और दिखाते हैं, आपको आठ घंटे बाद देखिए, इसमें कितना अच्छा खमीर उठ चुका है, अच्छा गर्मियों के मौस और इसको अच्छी तरीके से फैंटना है बिल्कुल यहाँ पर, बड़ी यसे एकदम मिस हो जाएगा ना, तब ही हमारे बनेगे एकदम शांदार वाले डोसा, तो मैंने आपको पता दिया ना, सर्दियों में थोड़ा खमीर उठाना तो समय तो जादा लगेगा ही, और इस बीच में से बाहर की तरफ फैलाना शुरू करेंगे हम, बीच में से बाहर की तरफ धीर धीर, तभी यह बनेगा एकदम परफेक्ट, तो थोड़ा सा जब हलका स्टिक जाए उसके बाद लगाना है तील, ब्रश से वो भी बहुत जरा सा हलका हलका, और जब यह अच्छी तर अब बना लेते हैं स्टफिंग, यहाँ पर दो छोटे चम्मच सरसो का तेल, आप चाहिए तो दूसरा भी इस्तमाल कर सकते हो, गर्म होते हैं एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, बारी कटी हुई हरी मिर्च, इसको भून लेना है, ज्यादा टाइम बिल्कुल भी नही जाए गई है, विद्यम शानदार सी स्टफिंग बनती है, यहाँ पर मिलाएंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, बस, और इसको ज़्यादा देर भूनने की जरूत नहीं है, आधा मिनिट ज़्यादा ज़्यादा बहुत धीमी आजपर, ताकि इसमें अच्छी खुश भूआ जाए और जले बिल्कुल भी ना, और यहाँ पर हम ले रहे हैं, चार मीडियम साइज के आलू, जिने कूकर में दो से तीन सीटी लगाकर उबाल लिया है, यहाँ पर मिला दिया है, और नहीं को भी मिला दिया है जाद चमच या स्वात के साब से आप कम जादा भी कर वक्ते हैं, कोई दिक्कत की बात तो है नहीं गर की बात है, अब इसे अच्छी तरीके से मिलाना है, ताकि मसालों को फ्लेवर इसके अंदर आ जा और शांदार स्टफिंग हमारी फटाफट हो जाती है तयार इस तरीके अच्छी तरीके से मैश करने के बाद श्रद्दा अनुसार हरा धनिया और धनिया प्ती बिलाने के बाद मिक्स करिए और यह देखी एकदम शांदार वाली स्टफिंग बहुत ही आसानी से बनकर होती ही तयार, लेकिन आपको यह भी नहीं बनाना है, चलिए आपको एक और बिना भी बनाना है तो एक इंस्टेंट स्टफिंग कैसे तयार करना है, फिरसे वही प्रोसेस थोड़ा सा तेल लगाना है, फिर पानी के छीटे फिर पोहुचना है, फिर बीच में ऐसे बैटर को डालके बाहर की दरफ धीरे धीरे ऐसे फैलाना है, और जितना पतला बनेगा, ये बात तो पकी है, और जब ये हलका ससिक जाएगा ना, उसके बाद इसमें थोड़ा से तेल लगाना है इस तरीके से, और फिर ये स्टफिंग वगरा नहीं बनाना है, बारी कटी हुई शिमला मिर्च, बारी कटी हुई प्याज, बारी कटे हुई थोड़ा से ट मिला दीजिए, और इसके टेस्ट को शांदार बनाने के लिए, यहाँ पर मिलाइए पनीर, ऐसे किस करके पनीर मिला दीजिए भर करके, तो ये हो जाएगा ना, और भी हाई प्रोटीन डोसा, और इंस्टेंट स्टफिंग कह सकते ना, आलू बगरा मत मिलाइए, ये बहुत अच्छा लगता है, तो अगर आपको स्टफिंग नहीं बनाना है, प्लें डोसा अभी नहीं खाना है, तो ये वाला आप्शन आपके लिए सबसे बहतर है, चलिए बनाते हैं कि स्टफिंग वाला, वही सेम प्रोसेस, सब कुछ करने के बाद में, फिर से गोल को लेके आना ह और उसे बाहर की तरफ हलके हलके फैलाना है, तो आज बिलकुल धीमी होनी चाहिए, अगर आज गरम होगी नहीं बिलकुल तेज होगी, तो बीच में स्टफिंग अगर आप सांभर की रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाके आप देख सकते हैं सांभर की तब शांदार पांच मिनट के अंदर बनने वाला सांभर की रेसिपी में डाली हुई है, और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा, जिस पर आप क्लिक करके देख सकते हैं कि घर पे पांच मिनट के अंदर सांभर कैसे बनाएं, और यह देखिए स्टफिंग वाल शेयर और सब्सक्राइब करके बैल आइकन को अल नोटिफिकेशन को जरूर अलाव कर दीजे, ताकि मेरे वीडियो अपलोड करते ही आपके पास मेरी सारी रेसिपीज पहुँचें, और चैनल पर पुराने हैं तो मेरे को मोटिवेट करने के लिए जरूर कुछ न कुछ कमे करें, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बना कर खाईए, एंजॉय करिए, जैहिन